तो स्वागत आपका फिरसे एक बार LDC की जो बरती है वेकैंसी 2024 चल रही है CT की बेस पे LDC की बरती पूरी हो रही है तो हम बात कर रहे हैं पिछली वीडियो में और उससे पिछली वीडियो में हमने बात की थी जो LDC की वेकैंसी है ओनलाइन आवेदन के अंदर डिपार्टमेंट जो विभाग है उसकी प्रायोर्टी क्या रखनी है पिछली वीडियो में हमने बात की थी और उससे पिछली वीडियो में हमने बात की थी वेकैंसी 2024 जो LDC की है उसमें जो बुक किताबे हैं वो आपको कैसे पढ़नी है, syllabus कैसे cover करना है basic कैसे cover करना है इसके बारे में हमने चर्चा की थी तो इस वीडियो में हम बात करेंगे LDC की भरती जो exam है उसकी त्यारी के साथ साथ में हम typing कैसे करें तो बने रिये हमारे साथ चैनल पर पहली बार जुड़े हैं तो पहला जो point है हमारा वो typing का ही है तो मैं आपको clear कर दूँ कि typing आपको साथ साथ में करनी है क्यों करनी है उसका भी reason हम आपको बताऊंगा जरूर और अगर आपके पास time कम है मैं बता दूँ आपको अगर साथ साथ में आप job लगे हैं आप job कर रहे हैं और इसके साथ साथ आप त्यारी कर रहे हैं तो आपके पास समय नहीं है तो आपको typing करने की जुरूरत नहीं है फिर भी अगर आपको time मिले बीच बीच में तो आप 2-3 गंटे रोजाना typing दे सकते हैं time मिले तब यह तो हो गई बात जो job लगा है और साथ साथ में त्यारी कर रहा है इसके बाद में बात करें हम कि जो full time दे रहा है exam के अंदर जो त्यारी कर रहे है paper की तो उसके साथ साथ typing कैसे करनी है और कितना time देना है तो उनको भी मैं बता दूँ आप कि जो typing आप कर रहे हो साथ साथ में उसमें आपको minimum 1 गंटा maximum 2 गंटे ही देने है और कितना time देना है कि जो आपका March का महिना है अपरेल और मही यह तीन महिने आपको एक बाद typing साथ में करनी है अगर exam अगस्त में होता है तारीक आगे नहीं जाती है मेरे इसाब से तारीक नहीं जाएगी आगे अगर फिर भी तारीक आगे जाती है तो वो बाद की बात है अगर अगस्त के इसाब से चलें तो आपको तीन महिने typing पे focus रखना है अब जो बच्चा पहली बार typing कर रहा है उसके लिए मैं बता दूँ आगे आपको दिकत आने वाली है अगर आप typing अभी शुरू नहीं करते हैं तो आपको time मिलेगा 40-45 दिन ही उसमें आप अपनी speed grow नहीं कर पाएंगे सिर्फ 25-30 की speed जो है per minute word जो per minute है वही आपकी speed रहने वाली है और उससे आपका score जो है वो excellent नहीं लगने वाला है ये note कर लीजिएगा दोस्तों मैं आपको मेरा experience बता रहा हूं कि अगर आपको typing में excellent score चाहिए और excellent score आना भी चाहिए क्योंकि exam के अंदर आप excellent लगा रहे हैं तो typing के अंदर भी आपका excellent होना चाहिए तभी आपका average excellent रहेगा तभी आपको home district मिल सकता है तभी आपको जो आपने प्राथमिक्ता department की बरी है चाहे स्केट्रियेट हो चाहे subordinate हो वो आपको मिल सकता है तो इसके लिए आपको दोनों पे focus करना पड़ेगा आप exam तो cover कर रहे हैं इसके साथ साथ में आपको typing भी रोजाना एक से दो गंटे करनी पड़ेगी अब उसके लिए मैं आपको दो उधारन देता हूँ दो बच्चे आप ले लीजिए एक बच्चा मान लीजिए exam के अंदर 140 number बना रहे है excellent score है उसका और एक बच्चा बना रहे है 125 नमबर उसका average score है excellent नहीं है अब बात करें इनकी typing की typing क्यों जरूरी है मैं उसके लिए आपको example बता रहा हूँ कि जो 140 नमबर वाला बच्चा है वो typing के अंदर average score लेके आ रहा है मान लीजिए उसका score आ रहा है 80 100 में से वो नमबर लेके आया 80 और exam के अंदर उसके नमबर है 140 तो कुल मिला कर उसके नमबर बन गए 220 अब जो दूसरा बच्चा है 125 वाला वो typing में लेकर आ रहा है 99,98 तक लेके आ रहा है मान लीजिए 99 लेके आया तो 99 पलस 125 उसका total score हुआ 223 अब देखिए आप सोच रहे होंगे कि 99 कैसे possible है मेरे खुद के 98.8 नमबर 100 में से typing में आए है अगर मैं possible है तो screen पे आपको ये जो mark sheet है वो दिखा दूँगा जो online अगर download हुई तो मेरे से तो मैं आपको show कर दूँगा screen पे show हो जाएगी अब देखिए 99 possible है 100 भी possible है तो उसके लिए आपको अभी से typing start करनी पड़ेगी रोजाना एक से दो गंटे आपको typing करनी पड़ेगी साथ साथ में अब कुछ बच्चों के मन में doubt चल रहा है कि सर अगर अभी से typing start करें तो घर पे PC लाना पड़ेगा laptop लाना पड़ेगा keyboard mouse है वो खरीदना पड़ेगा ऐसा कुछ भी नहीं करना है दोस्तों आपके आसपास में कोई typing center होगा computer center होगा वहाँ पे आप अपना एग घंटा fix कर लीजिए कि उस एग घंटे में आपको typing करनी है तो वो एग घंटा है typing center वाला जो computer center वाला है वो आपसे 700 से 1000 रुपे तक की fees लेगा सिर्फ typing की ज़्यादा बजट नहीं है आपको सिर्फ 2 से 3 महिने typing करनी है तो 2 से 3 रुपे में काम चल जाएगा ये नहीं है कि आपको laptop ले के आना पड़ेगा PC ले के आना पड़ेगा 10 से 15 रुपे का बजट आपको लगाना पड़ेगा ऐसा कुछ नहीं है minimum बजट के अंदर आप अपनी typing अच्छे से कर सकते हैं और मैं बता दूँ आपको कुछ YouTubers के द्वारा ये भी बताया जा रहा है कि mobile के साथ typing कर सकते हैं mobile में keyboard जोर कर आप typing कर सकते हैं तो ये बिल्कुल मत कीजिएगा दोस्तों क्योंकि आप अगर typing कर रहे है mobile के साथ तो mobile पे आप screen छोटी screen है और उससे आपकी आंखे भी खराब हो सकती है तो typing वहाँ पे mobile पे आपको typing आप बिल्कुल कर सकते हैं लेकिन वो PC वाली बात नहीं रहेगी तो आप computer center join कीजिए अगर आपके पास laptop है अपना PC है personal computer है खुद का तो आप घर पे भी typing कर सकते हैं तो मेरा तो आपको एक ही suggestion है कि आप typing स्टार्ट कर दीजिए क्योंकि आपको excellent लगाना है typing के अंदर और एक्जाम होने के तुरंत बाद में अगर आप typing की सोच रहे हैं तो आप 40 से 45 दिन में सिर्फ अपना basic ही clear कर पाएंगे आप excellent score तक नहीं जा पाएंगे अगर आपकी typing अच्छे चल रही है पहले से आपने typing कर रखी है तो आप कम से कम समय दीजिए एक बार typing में एक बार exam में ध्यान दीजिए अगर आपकी typing बिल्कुल भी नहीं है तो आप थोड़ी सी typing स्टार्ट कीजिए अभी March, April और मही ये तीन महीने आप typing अच्छे से कीजिए और साथ साथ में आप त्यारी कीजिए तो ये तो था typing करें या नहीं करें और typing करें तो कैसे करनी है और किस तरीके से करनी है अब typing का पूरा जो बायो डाटा है typing को आप फोन से कीबोर से करें और कोन से मतलब software से करें typing और किस तरीके से उसको कितना time दे typing में ये भी हम अलग से वीडियो में बात करेंगे तो चैनल पर पहली बार जोड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अब कुछ बच्चों के डाउट्स मेरे पास आये थे पिछली वीडियो में कमेंट्स के अंदर कुछ बच्चे कह रहे थे जैसा पहला डाउट है कि किस पार्ट में कितना टार्गेट बनाएं ताकि हम सेफ हो जाएं तो पहला तो मैं आपको टार्गेट बता दूँ कि टाइपिंग का टार्गेट एक बार आप 100 में से 100 ही लेकर चलिए और रिटन एक्जाम की बात करें तो मिनिमम टार्गेट आप 150 लेकर चलिए तो टार्गेट 200 नंबर का एक्जाम है तो हर बच्चा चाता है कि उसके 200 में से 200 आये लेकिन वो possible है नहीं मिनिमम टार्गेट आप 150 का लेकर चलिए क्या पता टाइपिंग में आपको आपका जो टाइपिंग है वो नहीं लगे हो सकता है टाइपिंग के अंदर आपके 60 नंबर बने अगर आप 150 लेके आते हैं 60 से 70 नंबर टाइपिंग में लेके आते हैं तो आपका जो मैं यह नहीं बोलूँगा कि कट ओफ इतनी जाने वाली है या इस स्कोर से आपका मन पसंद विभाग आपको मिल जाएगा मैं यह नहीं बोलूँगा लेकिन अगर 70 नंबर तक आपकी टाइपिंग अगर आपका एक्सिलेंट नहीं लगता है और एक्जाम में आपके 150 है तो आप बच सकते हैं आपका सेफ स कैसे करना है तो मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि NCRT की जो साइंस है नोवी से दस्वी क्लास तक की उसमें आप अपना बेसिक यानि की 20 से 25 क्लियर अराम से कर सकते हैं अगर आपने NCRT अच्छे से की है तो इसके लावा बजार में बहुत सारी बुक्स आती या जैसे अलिशन की है अरियंत की है तो साइंस है वो भी आप कर सकते हैं अगर साइंस वाले स्टुडेंट हैं तो वो आप नोवी दस्वी के अलावा 11 और 12 के अंदर जो फिजिक्स और कमेश्ट्री की बुक्स है वो आप अच्छे से कवर कर लीजिए आर्ट्स के बच्च और अच्छे से आपको पता है कि पांच ओप्शन अब की बार आने वाले हैं पांच विकलप आने वाले हैं और शीट के अंदर तो उसका भी आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है और एक बच्ची का कमेंट था कि अधर स्टेट्स से हूँ क्या मैं फोरम फिल कर सकता हू नोर्मल सा क्यूशन है अधर स्टेट्स से हैं तो जनरल कैटेगरी में आप आएंगे अधर स्टेट्स से फोरम फिल कर सकते हैं चेनल पर पहली बार जुड़े हैं